बीजेपी के सांधर राजर राजी परताब रूरी जीन जो छुपा के रखा था इसको रनाकाल में भी एम्बूलनस को यह जब याहिर हम लोग सब जानते हैं यह फप्पू यादब जीन ने उसको जागर के वहां फुजागर किया ठीडिंगे मेरा ये कहना है कि उस दिन भी की गुरबदारी हो सकती थी उसके बार टी गुड़ ये आखिर हो क्या रहा हो हमारे रास्तिया पार्टी के मिदेश के बार से अपनी सख्रिता के पार्टी की सख्र्ठा को देख तեռे हमको त्हले के लिए यंजे हमारे अंदर और कि मैं मदेपरा से कंटेस्ट कर रहा था है मैंने हुआ पप्पु यादव जी भी होई से कंटेस्ट कर रहा है थे मदेपरा वास्तुर उनका जमानत कराया आप लोगों को सुचिक होगा और उस समय अब देखिए अब देखिए औरिटनल पूपी सरिफाइट पूपी है मेरे म में दिलादीकारी को दिखने रही हुआ को दिया जाएगा उसके फोच्पी है ठीक है हम और इस रखारें जीकिए इसनिये घ्राशे देखे हैं मैंने 8 एक के तार कूट में आवेदन देखरके सूचना माला कि ये 918 में जो 89 का केस है अफ्रन के मांदे में कुमाजादब और रामकुमाजादब के अफ्रन के मांदे में पक्पुयादब वारंटी है, इस्तहार निकला हुआ है, कानून तोरने वाले लोग है, जब जाहिद है, तो इनकी ग्रवडारी हो, और ये जब ग्रवडारी नहीं हुई, पुरा बिहार में ये घुम घुम करके अपना परचार कर रहे थे, लेकिन एक शाजिस करके अपना एडमिट हो गया है PMCS में, और यहीं से सपतपत बेजे, उनके जो लेक्षन एजेंट हैं, अभे पुमार उनको वहां उपस्तित थे, मैंने, पेपर है आपको देंगे, मैंने लिखित रुख से, एस्कुष्णी के टैम में, निर्वासी पदारी कारी को कहा, कि सहाथ इन्होंने फैक्स शिपाय और मैं आपको बढ़ाता हूँ, कि पूरे सरकार की संदक्षन में, कलक्टर हों, जिनापरशासन के लोग हों, सारे लोगों ने इनको शुरक्षा दिया, मधिपुरा में इनका हेलिकप्टर चार जगह लेंड किया, पुरु सुचना हमलों ने दिया लिखित, कलक्टर ने र सरकार के संदक्षन का, सुचासन वाओ के संदक्षन का, ऐसा व्यक्ति जोहां से मधिपुरा में चुनाओ लगा था, इसका मतलब ये नुरा कुष्टी चाहे, 2015 का चुनाओ को गयाद करिए, बुरा विहार में चुनाओ लगा है, केथो सिख भी ला है इनको, पताने कही जम पानुद बचा की नहीं, तो ये जो संदाइक ताक्तों के हाथ में खेलते हैं, समाज इतने समाज बात, को कमजोर करने का काम करते हैं, और ये एक इनकी बात नहीं है, पतानी हम लोग देखते नहीं है, लेकिन कई रंकारोप है, हेलिकप्टर किस ने दिया, और क्या-क्या क इसने लिया कोई देखा नहीं आप लोगे जानकारी पर सोरता हूं समाज को पर सोरता हूं कि आखिर जब एक सीद मिलने वाराज किसी पार्टी को नहीं हो तो वो जो चुनावदर्थ में हैं इसका मतलब है बोट कट्वाने का कामुकर तो कि उस समय नितीज वावु इसलिए गरवदार ने कराए इसलिए उनको संद्शन दिये तो उस समय राष्टेजंता दल्का बोट करता राष्टेजंता दल्के आधार में छेड होता तो पप्व जानव बारा कुश के रूप में काम करते तो सासंसर्था और सब्सक्राइब बैटके लोगों ने उनको संद्शि पाया और आप पास्तर होगा कि बाद में टेंपरिंग करके पाले सब्सक्राइब आप आप मेरा यह कहना है कि संपुन रूप से शुषासन भावू का और देश को बैठे जोकिदार का जो परोना में अफ्छिल है अले इसी दुनिया में ताइवान एक देश है जहां सो के स सब्सक्राइब नहीं हुए और यहां बिमारे बिमार है जो दुनिया का सबसे खराबार ही मुष्टार का हो गया तो कई साथ देश चला रहे हैं आप समय दो एक देश के चोकिदार सहाब है वह सेंटर विस्टा वोनाने में कोरोना नहीं होता है मगर हर जगा कोरोना हो रहा तो इनके राह को कैसे मजबूती मिले तो यह पीतर के नेल से यह गिरबदारी कराई गई है कि समाज में एक संबाद जाए और हमारे अंदर में और मैं मजबूती से कहता हूं कि यह कुई आदमी जब इस सत्व को जान लेगा कि पक्पु यादब जी रगातार थैस को सिपा कि इस घ्रतना का टाउन बाल में की हो गए एक चीज़ है यह अफरा तो आएक जीस्चा है क्या है अभी का मुद्धा क्या है अभी को मुद्धा यह है मैंने अस्पश कैसे बाद को मुद्धा यह है कि घ्रबदारी की इस आशन सत्ता के साधीस के अंदर समाजिक नया और सम को पम्योर करने के लिए सॉसल जस्तिस को पम्योर करने के लिए और संपरदाइद ताक्तों मल्यूत ही देने के लिए उतकी ग번तारी का खेल खेला गया है इस में साजी स्थिस्वाशा की लूगों का इसलिए ऐ बाता에서 कि रहा हूं कि आ रेक्षिफाशचना की तो ग्रवदारी हो सकती थी इसलिए आज ग्रवदारी का सिधा कारण ये है कि हमारे मद्दाता के बीच में सोशल जस्टिस को मानने वाले लोग डाक्टर लोई अभीप्राव मेटकर महात्मा फूले परियार जन्नायक करते थाकुर के रातों कमजेर और पंगोर करने वाले फ